एवरीवन, स्वागत है आपका Study Meri Zid में। मैं विकास। जैसा कि आपका हिंदी की सीरीज चल रही है, तो आज हम हिंदी के टॉप ट्वेंटी प्रश्न इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे, जो आपकी SSC GD परीक्षा 2022-23 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। टेस्ट सीरीज का आज आपका Part-4 है और इसमें हम 20 आपके मोस्ट प्रश्न देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, प्रश्न कहा गया है कि नीचे दिए गए वाक्यों में कुछ त्रुटियाँ हैं और कुछ ठीक हैं। त्रुटि वाले वाक्य के जिस भाग में त्रुटि हो उसके अनुरूप अक्षर ए बी सी डी में से उत्तर चुनिए। यदि वाक्य में कोई त्रुटि नहीं है तो डी वाले को चुनिए। यहाँ पर दिया गया है आपका कि अणु अस्त्रों की शक्ति संपूर्ण पृथ्वी को ही ध्वस्त कर सकती है। तो यहाँ पर ए बी सी डी किस भाग में गलत है? यदि कोई गलती नहीं है तो डी वाला सही होगा। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन जो बी है वो आपका क्या है, गलत है। यहाँ पे संपूर्ण पृथ्वी को ही नहीं आना चाहिए था, ही के स्थान पर कुछ भी नहीं आना चाहिए था, आना चाहिए था ये, ये होना चाहिए था कि अणु अस्त्रों की शक्ति संपूर्ण पृथ्वी को ध्वस्त कर सकती है, ही यहाँ नहीं आना चाहिए था। अगला है, घर में कैसा वातावरण उपस्थित है, कोई त्रुटि नहीं है। तो यहाँ पे उपस्थित है नहीं होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था, है होना चाहिए था, है नहीं होना चाहिए था। घर में कैसा वातावरण उपस्थित है, यानी भाग जो सी है वो आपका गलत है, इसमें आपकी त्रुटि है। आगे बढ़ेंगे और आपका अगला देखेंगे। अगला है कि प्रत्येक मानव से मेरा प्रेम है, कोई त्रुटि नहीं है। तो यहाँ पर प्रत्येक मानव से मेरा प्रेम है, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए था, यानी जो सी है भाग वो आपका यहाँ पर गलत है, इसमें त्रुटि है। अब त्रुटि क्या है, प्रत्येक मानव से प्रेम है, या तो ये होना चाहिए था, या फिर ये होना चाहिए था प्रत्येक मानव से मेरा प्रेम है, ये होना चाहिए था। सॉरी सॉरी प्रत्येक मानव से मैं प्रेम करना चाहता हूँ, इस तरीके से होना चाहिए था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न आपका अगला देखेंगे। प्रश्न अगला है कि टस से मस नहीं होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। ऑप्शन ए कठोर हृदयी होना, ऑप्शन बी अनुनय विनय से न पसीजना, ऑप्शन सी जगह नहीं बदलना, ऑप्शन डी धैर्यपूर्वक सहन करना। तो टस से मस नहीं होना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा जगह नहीं बदलना, यानी ऑप्शन जो सी है वो आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न अगला है कि भुंजी भांग ना होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। ऑप्शन ए नशे में चूर होना, ऑप्शन बी दरिद्र होना, ऑप्शन सी होश में ना रहना, या ऑप्शन डी धोखा देना। तो भुंजी भांग ना होना का हो जाएगा दरिद्र होना, यानी भुंजी दरिद्र का मतलब क्या होता है, निर्धन, गरीब होना। ठीक है, अगला है नीचे दिए गए शब्दों के सही विलोम शब्द छांटिए। ऑप्शन ए उत्थान अभ्युत्थान, ऑप्शन बी वरिष्ठ ज्येष्ठ, ऑप्शन सी पुरस्कार पारितोषिक, ऑप्शन डी मधुर कटु। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो डी है वो आपके जो विलोम शब्द हैं वो सही हैं, यानी मधुर का क्या होता है कटु, वरिष्ठ का क्या होता है कनिष्ठ। इस तरीके से ऑप्शन जो डी है वो आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि नीचे दिए गए शब्दों में सही विलोम शब्दों को छांटिए, यानी फिर से विलोम शब्द आपको छांटने हैं। ऑप्शन ए उत्कर्ष का अपकर्ष, यानी पहला ही आपका कैसा है सही, उत्कर्ष का विलोम क्या होता है अपकर्ष, ठीक है। अगला है शुद्ध वर्तनी का चयन करिए, यानी आशीर्वाद ए बी सी डी में से कैसा लिखा जाता है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो सी है वो आपका सही हो जाएगा, यानी वा के ऊपर रा उड़ता है आशीर्वाद, ठीक है। अगला है शुद्ध वर्तनी का चयन करना है, प्रेरित किस तरीके से लिखा जाएगा, option A B C D इनमें से कौन सा सही होगा, तो प्रेरित जो है ऑप्शन जो बी है वो आपका सही लिखा है। अगला प्रश्न है धूर्जटी का अर्थ क्या होता है, ऑप्शन ए धूमिल, ऑप्शन बी धूल धूसरित, option C Shiv, option D Parvati. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो बी है धूल धूसरित वो सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न आपका अगला है कि यत्ता का अर्थ क्या होता है, ऑप्शन ए अत्याचार, ऑप्शन बी सीमा, ऑप्शन सी थकान, ऑप्शन डी स्वेच्छा। तो इयत्ता का अर्थ होता है सीमा, यानी ऑप्शन जो बी है वो आपका सही हो जाएगा। अगला है स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है, option A seal, option B सक, ऑप्शन सी शहद, ऑप्शन डी शराब। तो मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में कि किसी भी शब्द के आगे मेरा और मेरी जोड़ने से यदि मेरा लगाएंगे तो पुल्लिंग के लिए यूज करेंगे और मेरी किसके लिए करते हैं, स्त्रीलिंग के लिए। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो डी है यानी मेरी शराब, मेरा शराब नहीं होता है, मेरी शराब, तो शराब जो कैसा है स्त्रीलिंग शब्द है। अगला है आपका प्रश्न कि कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है, ऑप्शन ए लेखक, ऑप्शन बी शिक्षक, ऑप्शन सी वकील या ऑप्शन डी मीठा। तो यहाँ पे ऑप्शन जो डी है वो आपका सही हो जाएगा। मीठा जो शब्द है वो आपका जातिवाचक संज्ञा नहीं है, यहाँ पे कैसा है भाववाचक संज्ञा है। चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न आपका अगला देखेंगे कि हिंदी वर्णमाला में मूल स्वर कितने हैं, ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी दस, ऑप्शन सी छः, ऑप्शन डी ग्यारह। तो यहाँ पे ऑप्शन जो दिए गए वो गलत हैं क्योंकि स्वरों की जो संख्या है वो ग्यारह होती है। अब ग्यारह नहीं है तो यहाँ पे क्या सही हो जाएगा, दस सही हो जाएगा, ठीक है।
प्रश्न अगला है कि जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके के लिए एक शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए विदुषी, ऑप्शन बी अलक्ष्या, ऑप्शन सी असूर्य पश्या, ऑप्शन डी शास्त्रज्ञा। तो जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसे कहते हैं असूर्य पश्या, ये ऑप्शन जो सी है वो आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न अगला है कि अज्ञ का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए जो कुछ भी नहीं जानता हो, ऑप्शन बी जो सब कुछ जानता हो, ऑप्शन सी जो बहुत थोड़ा जानता हो, या ऑप्शन डी जो जानता भी हो और नहीं भी जानता हो। तो अज्ञ का अर्थ होता है जो कुछ भी नहीं जानता हो, यानी ऑप्शन जो ए है वो आपका सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न आपका अगला देखेंगे। कहा गया है इनमें निम्नलिखित स्थानों की पूर्ति करनी है। चलिए रिक्त स्थान भरने हैं। प्रश्न है कि महाराजा छत्रसाल का युद्ध खाली जगह अद्भुत था। ऑप्शन ए पारंगतता, ऑप्शन बी गुण, ऑप्शन सी कौशल, या ऑप्शन डी बल। तो महाराजा छत्रसाल का युद्ध कौशल अद्भुत था, यानी ऑप्शन जो सी है वो आपका सही हो जाएगा। अगला है, जो व्यक्ति गरीब है समाज उसे खाली जगह की भावना से देखता है। ऑप्शन ए हीनता, ऑप्शन बी नीचता, ऑप्शन सी लज्जता, या ऑप्शन डी कुंठा। तो जो व्यक्ति गरीब है समाज उसे नीचता की भावना से देखता है, ऑप्शन जो बी है वो आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न अगला है कि सरकारी कर्मचारियों को चाहिए कि वे उचित खाली जगह को आवेदन करें। ऑप्शन ए विचार, ऑप्शन बी अधिकारी, ऑप्शन सी प्रकार, ऑप्शन डी माध्यम। तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी है वो आपका सही हो जाएगा, यानी सरकारी कर्मचारियों को चाहिए कि वे उचित अधिकारी को आवेदन करें। इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है कि निंदकों द्वारा खाली जगह से लाभ ही होता है। ऑप्शन ए आरोपण, ऑप्शन बी दोषारोपण, ऑप्शन सी निरूपण, ऑप्शन डी निदान। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो बी है यानी दोषारोपण वो आपका सही हो जाएगा। तो ये थे आपके 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से करा दिए हैं। मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।